हेलो गाइस, स्वागत है आपके ही अपने चैनल Fantasy Zone में। गाइस, ग्रैंड लीग के ऊपर मेरे पिछले सारे वीडियो में आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया और बहुत सारा कमेंट भी आया आप लोगों का कि भाई आपके लॉजिक से, आपके ट्रिक्स से अब ग्रैंड लीग में बहुत अच्छा रिजल्ट आ रहा है। लेकिन गाइस अभी के टाइम पे बहुत सारे फैंटेसी एप्लीकेशन ने नया नया अपडेट लाया है, जिसके लिए यहाँ पे कंपटीशन थोड़ा हाई हुआ है। ऐसे में ग्रैंड लीग जीतने के लिए हार्डवर्क और प्रॉपर लॉजिक इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए गाइज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन बनाने के टाइम आप कौन-कौन सी चीज़ों के ऊपर ध्यान रखोगे, क्या-क्या लॉजिक इस्तेमाल करोगे। देखो गाइज, जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं, सबसे पहले तो आप ये वीडियो देख लो, फिर पता चलेगा ये चैनल आपके काम के है या नहीं। देखो भाई, हम हर रोज़ नया कोई लॉजिक लेके नहीं आते, क्योंकि हम प्रॉपर तरीके से स्टडी करने के बाद कोई कुछ आपको प्रोवाइड करते हैं। हम नहीं चाहते कि हमारे थ्रू आपको कोई गलत इन्फॉर्मेशन पहुंचे। तो सबसे पहले वीडियो देखना, उसके बाद अगर लॉजिक पसंद आए तो ही चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना, कमेंट करना, अदरवाइज डिसलाइक बटन भी आपके लिए खुला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, सिर्फ मैं ही नहीं, सारे फैंटेसी एक्सपर्ट ये मानते हैं कि proper grand league team combination बनाने के लिए सही स्ट्रक्चर होना जरूरी है। अगर आपका स्ट्रक्चर सही हो जाता ना तो 30% काम हो जाता है। स्ट्रक्चर यानी कि आप विकेट कीपिंग सेक्शन में कितने प्लेयर को अपने ट्राई करोगे और बैटिंग सेक्शन में कितना प्लेयर है, ऑलराउंडर सेक्शन में कितने प्लेयर है, बॉलिंग सेक्शन में कितने प्लेयर है, ये होता है स्ट्रक्चर। और ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये स्ट्रक्चर बनाने का काम सबसे पहले, फिर जाके आप प्लेयर चूज करोगे, कैप्टन वाइस कैप्टन चूज करोगे। लेकिन भाई ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये कोई लॉजिक से नहीं बनते हैं और कोई ट्रिक्स से नहीं बनते हैं, ये बनते हैं डेटा से। और ये डेटा आता कहाँ से है? ये डेटा देता है आपको पिच रिपोर्ट। वो कैसे देते हैं मैं आपको बताना, बताने वाला हूँ आज। देखिए, पिच रिपोर्ट ऐसे करो, ऐसे करो, पिच रिपोर्ट में ऐसा करो तो आपका टीम ऐसे बनाओ, आप ग्रैंड लीग जीत जाओगे। लेकिन आज जो मैं लॉजिक आपको बताने वाला हूँ ना, ये बिल्कुल यूनिक लॉजिक है। और यकीन मानिए आज से लेकर 7 से 10 दिन के अंदर ये जो लॉजिक मैं आपको दे, दे रहा हूँ ना, ये बहुत सारे चैनल में कॉपी होने वाले हैं। कुछ कुछ चैनल में तो भाई हूबहू कॉपी होने वाला है और कुछ कुछ चैनल में इधर उधर घुमा फिरा के आपको वही लॉजिक दिखाने वाला है। ठीक है, तो चलिए आपको स्ट्रक्चर कैसे चूज करना है। देखिए, पिच रिपोर्ट को सबसे पहले फॉलो करना है। पिच रिपोर्ट में क्या फॉलो करना है आप देखिए। पिच रिपोर्ट दो तरीके की होती है, एक होते हैं करंट पिच रिपोर्ट और एक होते हैं हिस्टोरिकल रिपोर्ट। ठीक है, हिस्टोरिकल नेचर रिपोर्ट यानी कि आपको मान के चल सकते हैं ईडन गार्डन, ईडन गार्डन में 15 मैच हुआ, 20 मैच हो गया है। ठीक है, वो 20 मैच में क्या क्या हुआ है, स्पिनर, स्पिनर ने कितना विकेट लिया, बॉलिंग ने कित-, पेसर ने कितना विकेट लिया, साथ में बैटिंग फेवर में रहा या फिर बॉलिंग फेवर में रहा, ये सारा कुछ डेटा एक एक करके आपको दिखाया जाता है। ये होता है हिस्टोरिकल नेचर। और एक होता है करंट, ठीक है, करंट रिपोर्ट। आपने देखा होगा मैदान में टॉस के बाद बहुत सारे एक्सपर्ट जाते हैं, बोलते हैं कि भाई ये, ये इस पिच में स्विंग हो सकता है, बॉलिंग को मदद मिल सकता है, बैटर को मदद मिल सकता है, रन हाई स्कोर हो सकता है या फिर विकेट ज़्यादा गिर सकते हैं। ये होता है करंट पिच रिपोर्ट, ठीक है। करंट पिच रिपोर्ट यानी कि प्रेडिक्शन होता है, ठीक है, मतलब मैच हुआ नहीं, होने वाला है, ठीक है, ये होता है एक तरह का प्रेडिक्शन। और बाकी जो हिस्टोरिकल नेचर है ये हो चुकी है, ये रिजल्ट है आपके सामने, ठीक है। तो यहाँ पे 99% लोग अपना गलती कर देते हैं, ठीक है। क्या करते हैं आपको बता रहा हूँ, आपने बहुत सारे मैच में ऐसे भी देखे होंगे कि एक्सपर्ट तो बताते हैं ये बॉलिंग फ्रेंडली पिच है, लेकिन बैटर अच्छा, बैट्समैन अच्छा खासा रन मार के जाते हैं भाई, विकेट ज़्यादा गिरते नहीं है, ठीक है, ऐसे आपने बहुत देखा है। तो लोग क्या करते हैं, अब करंट पिच रिपोर्ट के ऊपर टीम बना के अपना कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लेते हैं। और ये बात आपने सुना होगा कि भाई ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन यूनिक बनना चाहिए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, फॉलो करना है हिस्टोरिकल नेचर, क्योंकि भाई यहाँ पे एक मैच का रिजल्ट नहीं है, यहाँ पे पंद्रह मैच बीस मैच का रिजल्ट है, ठीक है। तो पंद्रह बीस मैच में क्या हुआ है ये सबसे महत्व रखता है, ठीक है। तो इसीलिए आपको हिस्टोरिकल नेचर के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है ग्रैंड लीग में, और स्मॉल लीग में आप करंट पिच रिपोर्ट के ऊपर ध्यान दोगे, ठीक है। फिर आते हैं पिच, ठीक है। कुछ पिच होते हैं बैटिंग फ्रेंडली, कुछ पिच होते हैं बॉलिंग फ्रेंडली, कुछ पिच होते हैं बैलेंस, ठीक है। पिच होते हैं तीन तरीके की, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अगर बैटिंग फ्रेंडली पिच हो ना, तो आप क्या कर सकते हो, कम से कम बैटिंग सेक्शन में मिनिमम चार प्लेयर को सिलेक्ट करके रखना है, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में चार प्लेयर को आपको सिलेक्ट करना ही है, मतलब स्ट्रक्चर बनाना है। ये हमारा स्ट्रक्चर बन रहा है अभी, ठीक है। चार प्लेयर को हम जगह देंगे बैट बैटिंग सेक्शन से, अगर बैटिंग फ्रेंडली पिच हो तो मिनिमम, अगर आप चाहो तो पांच प्लेयर को भी रख सकते हो, ठीक है। बा, बात करते हैं यहाँ पे बैलेंस पिच। अगर आपको हिस्टोरिकल नेचर के अनुसार ये बैलेंस पिच दिख रहा है ना, तो बैलेंस पिच में आप क्या कर सकते हो, बैलेंस पिच यानी क्या है, बैलेंस पिच यानी कि यहाँ पे बैटर भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर सकता है, रन मार सकता है, और बॉलर भी ठीक ठाक विकेट ले सकता है। तो भाई दोनों दोनों काम कौन करते हैं, ऑलराउंडर करते हैं। तो ऑलराउंडर सेक्शन में आपको फोकस करना है, ए, मतलब बैलेंस पिच में, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में आपको रखना है चार प्लेयर, अगर पिच बैलेंस रहा तो, ठीक है। और बाकी यहाँ पे आते हैं बॉलिंग फेवर। अगर पिच बॉलिंग फेवर में है तो आप बॉलिंग सेक्शन से आपको रखना है चार प्लेयर मिनिमम, आप चाहो तो पांच प्लेयर भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है।
लेकिन मिनिमम आपको चार प्लेयर जगह देना ही देना है। अब बात आते हैं, बहुत सारे भाइयों का डाउट रहने वाला है यहाँ पे कि भाई आपने सिर्फ चार प्लेयर, चार स्पॉट के बारे में बताया, बाकी विकेट कीपिंग स्पॉट के बारे में नहीं बताया। आप नीचे के मतलब यहाँ पे ग्यारह प्लेयर्स का कॉम्बिनेशन बनते हैं, आप कुछ आप सिर्फ चार प्लेयर के कम मतलब स्पॉट के बारे में बताया। देखो भाई, कभी कभी दो टीम आमने सामने होते हैं, एक टीम बहुत स्ट्रांग है, बहुत वीक है, तो अभी के लिए कौन कौन से टीम आमने सामने हो रहे हैं वो ना बिना जान के आपको यहाँ पे मैं कुछ नहीं बोल सकता, ठीक है। मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि पिच रिपोर्ट के ऊपर आप इस स्पॉट में इतने प्लेयर को कंफर्म जगह दे सकते हो और देना चाहिए अगर प्रॉपर स्ट्रक्चर आप बनाना चाहते हो तो, ठीक है। तो चलिए यहाँ तक I hope भाइयों आपको क्लियर हो चुका है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप की। नेक्स्ट स्टेप में क्या आती है, देखो नेक्स्ट स्टेप में आती है, हमने यहाँ पे स्ट्रक्चर बना लिया है, स्ट्रक्चर हमने यहाँ पे बना लिया है। अब आते हैं प्लेयर सिलेक्शन। हमारा थर्टी परसेंट काम हो गया है, हमने स्ट्रक्चर बना लिया है। अभी यहाँ पे आते हैं प्लेयर सिलेक्शन जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्लेयर सिलेक्शन में आप क्या करना है, देखिए ये बात हम सबको पता है कि ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन में ना थोड़ा रिस्की प्लेयर चाहिए, कॉम्बिनेशन थोड़ा रिस्की होना चाहिए, ये सबको पता है। लेकिन रिस्की प्लेयर पिक करोगे तो कैसे करोगे भाई, ठीक है ना। मिनिमम मिनिमम तीन प्लेयर लो सिलेक्शन वाला प्लेयर आपको चाहिए, ऐसे प्लेयर तीन, कम से कम तीन चाहिए, आप ज़्यादा भी रख सकते हो लेकिन तीन के नीचे नहीं होना चाहिए। मिनिमम तीन प्लेयर रिस्की होना चाहिए, नहीं तो आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो, ठीक है। अब तीन प्लेयर जगह दोगे, कहाँ जगह दोगे? देखो देखो दोनों टीम टीम में से 22 प्लेयर आपको देखने को मिलेगा। 22 प्लेयर में से पंद्रह, चौदह से पंद्रह प्लेयर ऐसे मिल जाएगा जो कि हाई सिलेक्शन परसेंटेज प्लेयर है, sixty percent, seventy percent, eighty percent, ninety percent, fifty percent selection percentage है। तो किसको छोड़ोगे, किसको जगह दोगे भाई? इसके लिए ड्रॉप करना भी बहुत जरूरी होता है। तो ड्रॉप किसको करोगे? देखो तीन प्लेयर को ड्रॉप करो, तीन प्लेयर को पिक करो। High risk high high selection player को तीन ड्रॉप करो और तीन लो सिलेक्शन प्लेयर को आप पिक करो। लेकिन कैसे करोगे? यहाँ पे आते हैं सबसे बड़ा प्रॉब्लम, ठीक है, जो कि हमको पता है, मतलब हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई कौन आज परफॉर्मेंस कर सकता है और कौन आज फ्लॉप जा सकता है। लेकिन इसका भी सोल्यूशन मैं आपके लिए आज लाया हूँ। आपको क्या करना है, देखिए बहुत सारे मैच में ऐसे होते हैं, जैसे कि मान के चल सकते हैं ईडन गार्डन। ईडन गार्डन में कुछ ऐसे प्लेयर है जो कि परफॉर्मेंस खराब आते हैं, इंडिया के साथ मैच हो रहा है तो इंडिया के अगेंस्ट भी परफॉर्मेंस खराब आते हैं, ऐसे प्लेयर बहुत है। लेकिन रिसेंट फॉर्म जो है ना बहुत अच्छा है, ठीक है। वेन्यू में रिकॉर्ड खराब है, हेड टू हेड रिकॉर्ड खराब है, लेकिन रिसेंट फॉर्म बहुत ही जबरदस्त है। और सिलेक्शन परसेंटेज हाई कैसे होते हैं? जिन प्लेयर का मतलब रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा होता है ना, वो उनका ही सिलेक्शन परसेंटेज हाई होते हैं।
तो भाई आपको ऐसे प्लेयर ढूंढना है जिनका वेन्यू में रिकॉर्ड ख़राब है, हेड टू हेड में रिकॉर्ड ख़राब है, आप इनको ड्रॉप कर दो। रिसेंट फॉर्म चाहे कितना अच्छा हो, आप इनको ड्रॉप कर सकते हो ग्रैंड लीग में। और ये कहाँ मिलेगा, मेरे वीडियो देख लो आप, हर मैच में मैं बताता हूँ ग्रैंड लीग प्लेयर का वेन्यू का क्या रिकॉर्ड है, हेड टू हेड में क्या रिकॉर्ड है। इसीलिए बोलता हूँ अगर अभी यहाँ तक वीडियो पसंद आया ना तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके टेलीग्राम जुड़ जाना भाई, ये चैनल बहुत काम का है आपका, ठीक है। चलिए, हेड टू हेड और ग्राउंड ये दोनों देखना बहुत ज़रूरी होता है। और बाकी कुछ प्लेयर होते हैं रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है, ग्राउंड में भी परफॉर्मेंस अच्छा है, हेड टू हेड में भी परफॉर्मेंस अच्छा है, तो उन प्लेयर को चाहे कितना मतलब सिलेक्शन परसेंटेज हंड्रेड क्यों ना हो जाए, इनको आप अपने टीम में जरूर शामिल करो, ठीक है। इनको आप ड्रॉप मत करो अपनी टीम से, ठीक है। तो ये बात को ध्यान में रख के आप प्लेयर को सिलेक्शन करो। तो यहाँ तक आई होप आपको समझ में आया है कैसे स्ट्रक्चर बनाना है और कैसे प्लेयर को पिक करना है। प्लेयर हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड मैं अपना वीडियो में बताता हूँ, आपको कोई मेहनत नहीं चाहिए, आपको वीडियो देखना होता है बस, हो जाएगा काम, ठीक है। चलिए बाकी यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट तीसरा स्टेप, ठीक है। थर्ड स्टेप में आते हैं क्या, कैप्टन और वाइस कैप्टन। जी हाँ भाई, कैप्टन वाइस कैप्टन एक ऐसा मसला है जो कि आपका कैप्टन सही होता है तो वाइस कैप्टन मिसिंग हो जाता है, वाइस कैप्टन सही होता है तो कैप्टन मिसिंग हो जाता है। ये एक प्रॉब्लम है। बहुत सारे लोगों का ग्रैंड लीग ऐसे मिस हुआ है, सिर्फ वाइस कैप्टन के लिए मिस हो गया, कैप्टन के लिए मिस हो गया। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन प्रॉपर तरीके से कैसे आप चूज कर सकते हो, ठीक है। देखिए, कैप्टन वाइस कैप्टन चूज करने के लिए सबसे पहले most of the time try captain vice captain for allrounder और बॉलर। ग्रैंड लीग में आप हमेशा ट्राई करना बॉलिंग सेक्शन और ऑलराउंडर सेक्शन में कैप्टन वाइस कैप्टन चूज करने के लिए, ठीक है। तो ये बात को ध्यान में रखना, क्यों? क्योंकि भाई बॉलर कभी भी विकेट लेके जा सकता है, दो तीन विकेट लेके जा सकता है आपका, और बॉलर का जो सिलेक्शन परसेंटेज होता है ना कैप्टन वाइस कैप्टन के मामले में बहुत डाउन होते हैं, ठीक है। और ऑलराउंडर सेक्शन में भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे कौन, मतलब बॉलिंग सेक्शन में सिलेक्ट करूं या बैटिंग सेक्शन में सिलेक्ट करूं कैप्टन वाइस कैप्टन, और या ऑलराउंडर सेक्शन में सिलेक्ट करूं, कैसे सिलेक्ट करूं, तो ये सारा का सारा कंफ्यूजन मैं आपको अभी क्लियर कर रहा हूं। देखिए यहाँ पे भी पिच रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। पिच रिपोर्ट अगर बैटिंग फ्रेंडली हो तो आप क्या कर सकते हो, बैटिंग को बैटिंग के साथ साथ ऑलराउंडर को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन चूज कर सकते हो, क्योंकि ऑलराउंडर जो होते हैं वो बैटिंग से भी पॉइंट देके जाते हैं और साथ में वो बॉलिंग से भी पॉइंट देके जा सकते हैं। अगर बैटिंग फ्रेंडली हो तो बैटिंग को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और बाकी बैलेंस पिच रहा तो आप बॉलिंग को भी कैप्टन मत बनाओ, बैटिंग को भी कैप्टन मत बनाओ, आप सीधा ऑलराउंडर में चला जाओ। ऑलराउंडर ऑलराउंडर से बाहर मत जाओ भाई, आप ऑलराउंडर सेक्शन में सीबीसी सिलेक्ट करने की कोशिश करना, ठीक है। अगर बैलेंस पिच रहा तो यहाँ पे, अगर बॉलिंग फ्रेंडली पिच रहा ना तो आप यहाँ पे बॉलिंग को आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। और साथ में बॉलिंग कौन करते हैं, ऑलराउंडर करते हैं। ऑलराउंडर को आप कैप्टन वाइस कैप्टन चूज करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। बाकी गाइज एक चीज का ध्यान हमेशा रखना, आप जिस ऑलराउंडर को सिलेक्ट कर रहे हो ना कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, या तो बैटिंग ऑर्डर टॉप में होना चाहिए या फिर बॉलिंग चार ओवर कंफर्म डालना चाहिए। ये चीज़ को ध्यान में रखना, ठीक है। एक ना एक तरफ से काम काम का होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई बैटिंग ऑर्डर भी सात नंबर छः नंबर पे आते और बॉलिंग का भी कोई श्योरिटी नहीं है। ऐसे ऑलराउंडर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। और बॉलिंग बॉलिंग से बैटिंग सेक्शन में भी अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हो ना तो head to head record, venue record, recent form दोनों देख के आप यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। हाँ, एक बात, यहाँ पे रिसेंट फॉर्म को आप इग्नोर कर सकते हो ग्रैंड लीग में, ठीक है। मान के चल सकते हो रोहित शर्मा, ठीक है, ईडन गार्डन में बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देते हैं, श्रीलंका के अगेंस्ट बहुत अच्छे परफॉर्मेंस देते हैं, लेकिन रिसेंट फॉर्म बहुत ख़राब है, ठीक है। तो आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन आंख बंद करके ठोक दो भाई, काम हो जाएगा आपका, ठीक है। ऐसा नहीं करना है क्योंकि रिसेंट फॉर्म जिनका अच्छा है उनका सिलेक्शन परसेंटेज भी हाई होने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ को ध्यान में रखना। और मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा captain vice captain selection percentage percentage छः से सात परसेंट के ऊपर नहीं होना चाहिए ग्रैंड लीग में, छः से सात परसेंटेज के नीचे होना चाहिए। दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट, सात परसेंट, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। आई होप यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आया है। बाकी ये दोनों चीज़ कर, करने के लिए हेड टू हेड और ग्राउंड रिपोर्ट बहुत ज़रूरी है, ठीक है। हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड बहुत ज़रूरी होते हैं, ये काम के चीज़ होते हैं भाई, जो कि हम हमारे वीडियो में बताते हैं। सो गाइज ये रहा तीन स्टेप जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है टीम कॉम्बिनेशन बनाने के लिए। आई होप आपको क्लियरली समझ में आया है। अगर कोई भी डाउट रहा तो कमेंट सेक्शन में आप अपना कमेंट डाल सकते हैं। गाइज वीडियो अगर पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिएगा, ये आपके लिए फ्री है लेकिन मेरे लिए मोटिवेशन का जुगाड़ है। साथ में चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ये हंड्रेड परसेंट फ्री है। और बाकी हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ जाइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट और एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुद का ख्याल जरूर रखिएगा। जय हिंद।